हेलो my dear friends, स्वागत है फिर से आप सभी का, आप सभी के favourite YouTube channel exam updates हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की जो एंट्रेंस एग्जाम थी उसकी आंसर की आ चुकी है, जल्दी उसका रिजल्ट भी आ जाएगा, उसका जल्दी counselling भी शुरू होगा। लेकिन counselling से पहले आप सभी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा हूँ, जो कि है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट। उस डॉक्यूमेंट को अभी अभी तैयार कर लो, क्योंकि कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो आपके पास नहीं होंगे। counselling तो करवा लोगे, सीट का अलॉटमेंट का रिजल्ट दो से तीन दिन में आ जाता है, लेकिन जब सीट अलॉटमेंट के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए कॉलेज में जाना पड़ेगा सेंटर में, और आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो आपका सीट कैंसिल हो जाएगा। यानी आप उस सीट से बाहर ही नहीं हो जाएंगे, पूरे counselling से बाहर हो जाएंगे, फिर लास्ट में ऑप्शन मिलता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा और इसलिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाया है आपके लिए। देख लीजिए क्या लिखा है, यूपी पॉलिटेक्निक 2000 प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए important डॉक्यूमेंट है। counselling से पहले इन सभी डॉक्यूमेंट को तैयार कर लो, एक गलती कभी मत करना, नहीं तो आपको सीट बच्चे कैंसिल हो जाएगा। बिल्कुल बच्चे इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपका सीट कैंसिल हो जाएगा अगर आप ये सब डॉक्यूमेंट तैयार नहीं करते हो। और हाँ, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना ताकि आप सभी को कोई भी इशू ना हो। कुछ बच्चे यार, मैंने व्हाट्सएप नंबर या ग्रुप दे दिया तो कुछ बच्चे कॉल कर रहे हैं, तो भाई कॉल मत करो प्लीज़। मैंने क्या बोला, जब मैं जब जब भी मैं फ्री होऊंगा आपका मैसेज देखूंगा तो हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई मिलेगा। और आपको पता ही पाँच सौ से छः सौ बच्चे रोज डेली मैसेज कर रहे हैं, और कुछ लोग उसमें देखिए सबका तो इतना बच्चे टाइम नहीं होता, मैं जैसे लेकिन जब भी फ्री होता सबका चेक करता हूँ, अगर चेक करता हूँ, अगर मुझे लगता है कि हाँ आपका हेल्प करना चाहिए, ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मैं ज़रूर हेल्प करता हूँ। लेकिन जिन लोगों का मैंने वीडियो में ऑलरेडी वीडियो बना के सोल्यूशन दे दिया, इस तरह से करना है, ये करना है, वो उस टाइप के भी क्वेश्चन पूछते हो तो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि यार जब मैं वीडियो में ऑलरेडी सब कुछ बता दिया हूँ तो फिर उस टाइप के क्वेश्चन पूछ के क्या मतलब है। मैं फिर आप लोगों को इतना तो इतना तो ये नहीं है कि मैं इतना फ्री हूँ, पाँच सौ छः सौ लोगों का मैसेज आप ही अगर पचास लोगों का अगर आप लोगों को रिप्लाई देना पड़े नहीं दे पाएंगे, या हम लोगों को पाँच सौ छः सौ लोगों का मैसेज का रिप्लाई देना पड़ता है। जब भी फ्री होगा तभी देता हूँ। और जिन लोगों का लगता है हाँ एक्स्ट्रा कुछ कन्फ्यूजन है क्वेश्चन, उन्हीं का दिया जाता है। अब आप लोग दोस्तों पूछोगे, जो कि मैंने वीडियो में बना दिया, तो फिर वही चीज़ पूछोगे तो फिर क्या दिक्कत। और कुछ लोग बच्चे यार सीधा उसमें उनका प्रॉब्लम तो उसमें वो लोग मैसेज में हाँ लिख के भेजते हैं, यार हाय मत लिखा करो, जो भी प्रॉब्लम हो सीधा पूरा पूरा डिफाइन करके एक साथ लिख दो। अगर और जैसे मैं देखूंगा आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और आप लोग हाई लिखेंगे फिर मैं हाई लिखूंगा तो इसमें थोड़ा टाइम जाता है, और मैं इतना फ्री नहीं हूँ, पाँच सौ लोगों का हाई का रिप्लाई थोड़ी ना करने बैठा हूँ। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, अगर आपका जो भी इशू है मैसेज कर दो। एक काम करो, आप लोग व्हाट्सएप पे थोड़ा कम दो, व्हाट्सएप से अच्छा आप लोग वीडियो में कमेंट किया करो, ठीक है। वीडियो में कमेंट करोगे तो मेरी टीम जो है आपको रिप्लाई कर देगी। और ऐसे क्या है, बहुत दिक्कत हो जाता है हमको खुद मैसेज करने में, क्योंकि यार मैं खुद फ्री नहीं रहता हूँ, इसलिए ध्यान रखिएगा। और जो counselling के सीधे सीधे टाइप टॉपिक पे आएंगे, फालतू बकवास नहीं, जो बताना था बता दिया, आप सुन लिया, समझदार होंगे तो समझ गए होंगे। जो बच्चे important डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि counselling के टाइम आपको जितने भी counselling के टाइम ना, आपको जो है counselling के टाइम पूरा पूरा डॉक्यूमेंट चाहिए। जो भी डॉक्यूमेंट है अगर आपके पास नहीं बना उसको बनवा लो एक हफ्ते के अंदर, दस दिन के अंदर, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत हो जाएगी। फिर counselling भी करा लेना, सीट भी, फिर भी दिक्कत हो जाएगी। चलिए सीधा सीधा टॉपिक पे आएंगे। तो बच्चे आप सभी को पता है, मैंने आप सभी के लिए आप सभी को सबसे पहले बता दें, देखिए स्टेप क्या है इसके। सबसे पहले आपका क्या होता है यूपी polytechnic jeecup entrance exam 2022 का एग्जाम हुआ है, एग्जाम के बाद बच्चे आप सभी का आंसर किया है, आ चुका है। अब रिजल्ट आएगा, रिजल्ट जैसे आएगा उसके बाद इन लोगों का शेड्यूल आएगा counselling का, जैसे आएगा मैं बता दूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो रिजल्ट आते ही मैं आपको, और जैसे ही counselling आएगा तो मैं आपको counselling शेड्यूल बता दूंगा कैसे counselling हुआ, यानी पूरा प्रोसेस ऐसे। उसके बाद counselling के बाद आपको सीट अलॉट होगा। सीट अलॉट होने के बाद, सीट अलॉट होने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है कॉलेज सेंटर पे जाके, जो भी सेंटर बने होंगे आपके नज़दीकी केंद्र पर या जहां भी इस बार जैसा कि इनका इंस्ट्रक्शन होगा। तो जब इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा जाऊँगा, आपके पास डॉक्यूमेंट रेडी नहीं होगा, फिर आपको, आपको पता है फिर सीधा कैंसिल कर दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर एक या दो दिन का टाइम मिलता है, उसी डेट में आपको सब कुछ फाइनल कराना होता है। इसलिए आपको अगर नहीं बना जाके जरूर बनाएगा। और हाँ, आप सभी के हेल्प के लिए मैंने whatsapp group जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन दे दिया, जाके ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि आपको पता है counselling टाइम ढेर सारे प्रॉब्लम, ढेर सारे इशू होते हैं, आपको वहीं पर हेल्प मिलेगा। ठीक है, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखो ताकि तभी सभी कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए। ये नहीं कि फिर बाद में अगर फालतू कमेंट किए जो मैं वीडियो में बनाया हूँ, फिर समझना मत, फिर मैं उसका रिप्लाई देने वाला नहीं हूँ, साथ में ब्लॉक भी करूंगा, व्हाट्सएप पे ब्लॉक भी करूंगा, क्योंकि इतना मेहनत के साथ मैं वीडियो बनाता हूँ आप सभी को टाइम लेकर, उसके बाद फिर आप लोग वही बात करते हो तो अच्छा लगता है हमको? नहीं लगता, आपको भी नहीं लगना चाहिए। आप इसलिए पढ़ के पूरा वीडियो देखा करिए। यार जब मैं आप सभी के चार पाँच मिनट का वीडियो दिख रहा है, इसके लिए मुझे तीस एक घंटे दो घंटे इस पर स्टडी करके बनाना पड़ता है, ठीक है, ऐसे नहीं बनाता हवा में। और हाँ, आप सभी को whatsapp group जिस लिंक डिस्क्रिप्शन ज्वाइन हो जाओ, टेलीग्राम ग्रुप जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन ज्वाइन हो जाओ, दोनों पर अपडेट मिलेगा, दोनों पर मोस्ट जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। और मेरा व्हाट्सएप बच्चे triple eight seven four four six four eight nine है, आप सभी को पता है ये व्हाट्सएप नंबर इसलिए दे रहा हूँ, आप लोग मैसेज, केवल मैसेज करिएगा, कॉल मत करिएगा, चाहे वॉइस कॉल हो चाहे डायरेक्ट कॉल, कोई भी मत करिएगा, केवल मैसेज करिएगा, ठीक है। जैसे मैं फ्री हूँ आप सभी का रिप्लाई मिल जाएगा। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि आप सभी को counselling टाइम जिन लोगों का भाई अस्सी अस्सी सत्तर नब्बे और सौ, यानी सौ के बिलो बन रहा है, अस्सी नब्बे सौ, उन लोगों को पता है सीट मिलने में बहुत प्रॉब्लम हो, क्योंकि एक सौ बीस एक सौ चालीस वालों को अधिकतर बहुत ही दिक्कत से सीट मिलती है। तो इसलिए मेरे पास एक, एक, एक मैं, मैं आपको बता दूं, मुझे counselling करने का तरीका बहुत पता है। पिछले बार भी कुछ बच्चों का लास्ट मोमेंट तक जाते जाते मैंने सत्तर साठ नंबर भी counselling करा के सीट दिलाया था। अगर आपको भी चाहिए तो आप हमें इससे मैसेज कर दीजिएगा अपने नाम के साथ, जैसे counselling शुरू होगा आप हमें पूरा डिटेल्स भेज देंगे और फीस पेमेंट कर देंगे, तो मैं आपका जो है counselling खुद अपने हाथ से करके आपको पूरा डिटेल भेज दूंगा, ताकि आपको सीट मिलने के ज़्यादा चांस हो, ठीक है, ताकि चांसेस जो प्रोबेबिलिटी 99% बढ़े। अगर आप लोग कराएंगे, आपको पता नहीं counselling कैसे करना है, तो आपको पता है आपको सीट मिलने का एक चांस होगा, वही अगर मैं करूंगा तो मुझे मेरे हिसाब से 99% चांस होता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखते हुए आप व्हाट्सएप नंबर नोट डाउन करके सेव कर लो और मैसेज कर देना अगर आप जो counselling शुरू हो, ठीक है। चलिए भैया डॉक्यूमेंट पे आते हैं। डॉक्यूमेंट क्या है, important डॉक्यूमेंट की बात करें बच्चों, करीब बारह से तेरह डॉक्यूमेंट है। सभी डॉक्यूमेंट आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। <coughs> इस चीज़ को ध्यान रखते हुए पूरे डॉक्यूमेंट पर आप लोग जो है मैं जो जो बता रहा हूँ सब कुछ ध्यान रखिएगा, ठीक है, कोई भी डॉक्यूमेंट छूटना नहीं चाहिए। देखिए सबसे पहले बच्चे बता दें, कुछ बच्चे जो क्या करते हैं, jeecup एडमिट कार्ड 2022 का आपको रखना है, कुछ बच्चे एडमिट कार्ड फेंक दे रहे हैं, तो बच्चे <coughs> एडमिट कार्ड बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, एडमिट कार्ड अपने पास सोजो सजो के रखो, सजा के रखो, ठीक है, अलमारी में रखो या कहीं डॉक्यूमेंट में फाइल में रखो, ताकि आपको एडमिट कार्ड ढूँढने में दिक्कत ना हो जब काउंसलिंग का काउंसलिंग के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। वहीं बच्चे आपको बता दें, दूसरा चीज है result and rank card. Result and rank card क्या होता है? <coughs> सॉरी दोस्तों, देखिए रिजल्ट और रैंक कार्ड क्या होता है आपका? रिजल्ट और रैंक कार्ड आपका होगा कौन सा, जो आपका रिजल्ट आएगा उसी में आपका रैंक भी लिखा रहेगा, ठीक है, यानी रिजल्ट प्लस रैंक कार्ड, यानी आपका जो रिजल्ट होगा उसी में रैंक भी लिखा रहेगा, उसी में नंबर, यानी ये आपको एक रख लेना है प्रिंट आउट करके, जैसे रिजल्ट आए, ये नहीं कि केवल मोबाइल में स्क्रीनशॉट रखना, एक बार प्रिंट आउट निकलवा के उसको रख लेना। वहीं आपको देखो बच्चे कास्ट सर्टिफिकेट या रिजर्वेशन सर्टिफिकेट रखना है, अगर जिसमें अगर हो सकता आप जनरल से हो, यूआर से हो, ईडब्ल्यूएस से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी से हो, बहुत से बच्चे देखिए हैंडीकेप होंगे, फिजिकली हैंडीकेप होंगे, पीएच वाला, तो ये जितने भी सर्टिफिकेट है आपको भैया कास्ट सर्टिफिकेट के साथ साथ जिन लोगों को एक्स्ट्रा जो भी एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट उसको रख लीजिए। जैसे कुछ लोगों को हैंडीकेप सर्टिफिकेट होता है तो अपना हैंडीकेप सर्टिफिकेट रखेंगे रेडी, और जिन लोगों का कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप लोग OBC general ST EWS से अगर आपको वरीयता चाहिए, छूट चाहिए, आपको भी पता है छूट मिलता है सभी का, ओबीसी सभी कैटेगरी का सीट रिजर्व होता है, तो अगर एडमिशन लेना है तो उस सर्टिफिकेट को रेडी रखना। डो, डोमिसाइल सर्टिफिकेट की बात करें तो बच्चे, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपका क्या होता है, निवास प्रमाण पत्र, जहां भी रहते हैं एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट उसको भी बनवा लेना, ठीक है। ये दोनों आपका कास्ट सर्टिफिकेट डोमिसाइल सर्टिफिकेट आराम से सहज जन सेवा केंद्र पे जाके बनवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और आईडी कार्ड में, फोटो आईडी कार्ड में बच्चे चाहे आप आधार कार्ड ले लेना, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस ले लेना, लेकिन मैं प्रेफरेंस आपको दे, दे दूंगा कि आप लोग आधार कार्ड को ज़्यादा प्रेफरेंस दें, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेस आधार कार्ड से होगा। अगर आधार कार्ड यूज करेंगे तो आगे स्कॉलरशिप वालों में बड़ा लोचा होता तो वो दिक्कत नहीं होगा, इसलिए आधार कार्ड को प्रेफरेंस दें। वही टेंथ की रिजल्ट की बात करें, आपको टेंथ का रिजल्ट रखना है। ट्वेल्थ की रिजल्ट, अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ से अप्लाई किया है या उसमें क्वालिफिकेशन मैक्सिमम ट्वेल्थ भरा तो ट्वेल्थ वाला भी आपको रिजल्ट चाहिए। ये दोनों क्या चाहिए, पहले चीज़ ध्यान रखो, जितने भी हैं आपको फोटो कॉपी और ओरिजिनल, यानी दो फोटो कॉपी एक ओरिजिनल, दो फोटो कॉपी एक ओरिजिनल, जितने भी डॉक्यूमेंट बता रहा हूँ सबका दो फोटो कॉपी एक ओरिजिनल रखना है। एडमिट का रिजल्ट कार्ड का छोड़ के जितने भी बता रहा हूँ सबका दो दो फोटो कॉपी और एक ओरिजिनल रखना है, क्योंकि आपका वेरिफिकेशन के टाइम बच्चे ओरिजिनल लगे, यानी जो टेंथ है <coughs> आपका जीरोक्स तो जमा होगा, उसके साथ साथ आपका जो है ओरिजिनल कॉपी आपको वहां पर दिखानी पड़ेगी। सेम ट्वेल्थ का भी ओरिजिनल कॉपी दिखाना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्या चाहिए आपको। नेक्स्ट है बच्चे फिजिकली फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है, जो कि आपका बनेगा गवर्नमेंट हॉस्पिटल से। आप आप अपने नज़दीकी जिला अस्पताल से या आपका कोई बगल में या नज़दीक जो भी नज़दीक पड़े सरकारी अस्पताल, वहाँ से बनवा लेना, फिटनेस सर्टिफिकेट बन जाएगा। जाके बोलना कि हमको एडमिशन के लिए कॉलेज एडमिशन के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए तो आपको एक फॉर्म देंगे, भर देना, जो भी प्रोसेस होगा करके आपको दे देंगे। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी चाहिए, माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी रख लेना बच्चे बनवा के, क्योंकि आपको पता है एडमिशन टाइम जरूरी है। गैप सर्टिफिकेट, गैप सर्टिफिकेट कब लगेगा? जैसे कि अब अगर मान लो आप लोगों ने 2012 में, मान लो आप लोगों ने 2020 में ट्वेल्थ पास किया है, उसके बाद आप लोगों ने कुछ किया नहीं है, या मान लो कुछ किया है बट उसमें आपका गैप, जैसे कि मान लो ट्वेल्थ किया उसके बाद आपका एक या दो साल का गैप, ध्यान समझना, जैसे आपने ट्वेल्थ तो कर लिया पास करके 2020 में, लेकिन एक या दो साल का उसमें गैप हो गया, मतलब उसके बीच में आपने पढ़ाई नहीं की है, तो बच्चे उस टाइम आपको एक गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है। आप अपने नज़दीकी तहसील से, ठीक है, बनवा सकते हैं वहाँ से गैप सर्टिफिकेट। टीसी आपको पता है, ट्रांसफर सर्टिफिकेट। एटीसी भैया लास्ट लास्ट क्लास का देना। अगर देखो टीसी तभी, जैसे आप लोगों ने 2022 में पा-, 22 में पास किया आप लोगों ने ट्वेल्थ, और 2022 का ही टीसी है तो ठीक है चल जाएगा। अगर आप लोगों ने 2000 मान लो ट्वेल्थ पास, पास किया 2020 का, तो टीसी भी 2020 का है, तब आपको दो साल का यहाँ पे गैप सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा चाहिए। फोटो की बात करें तो बच्चे फोटो नहीं तो जल्दी से जल्दी बनवा लो अच्छे तरीके से, ठीक है। मिनिमम छः फोटो रख लेना, हालांकि फोटो में तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आप बीस तो बनवा ही सकते हो, बनवा के जितना चाहे उतना रख लो, लेकिन मिनिमम चार या छः लगता है, अभी तो डिफाइन नहीं, लेकिन छः रख लो, ठीक है। सीट अलॉटमेंट बच्चे, आपका जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है या स्लिप है, इसको रख लेना। ये कब मिलेगा? जब काउंसलिंग होने के बाद सीट अलॉट होगा, लास्ट टाइम आपका रिजल्ट आएगा सीट अलॉटमेंट रिजल्ट का, तो उस टाइम आपको सीट अगर आपको मिली होगी तो वहाँ पर शो करेगा कौन सा आप सभी का कॉलेज है, कॉलेज नेम क्या है, सब कुछ वहाँ पर शो करेगा, उसको आपको प्रिंट आउट निकलवा के रख लेना है। जितने भी डॉक्यूमेंट एक बार नोट डाउन कर लो, ठीक है, तेरह डॉक्यूमेंट है, सभी रेडी कर लो। और आशा वीडियो पसंद आएगा, वीडियो बच्चे पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस कर लो। जिन लोगों को कम नंबर है सत्तर अस्सी, ठीक है, सत्तर अस्सी आपका नंबर है, सौ के नीचे तक का है, अगर आप लोगों को काउंसलिंग कराना है एक्सपर्ट हमारे थ्रू, तो पिछली बार भी काफ़ी बच्चों को मिला था साठ सत्तर अस्सी नंबर भी लास्ट मोमेंट पे, तो अगर आपको चाहिए तो आप हमसे भी काउंसलिंग करा सकते हैं। काउंसलिंग की फ़ीस आपको पे कर देनी पड़ेगी और जो भी डिटेल्स होगा हमें भेज देंगे, मैं खुद आपका काउंसलिंग कर दूंगा अपने हाथ से फिलअप करके, ठीक है, क्योंकि मैं, मैं खुद जाके साइबर पे खुद बैठ के साइबर पे जाके फिल करवाता हूँ। ये जान लो आप लोगों की हेल्प के लिए मैं पूरा वहाँ पे साइबर पे बैठता हूँ, जो साइबर पे फिल करता है पूरा काउंसलिंग सीट अलॉटमेंट मैं खुद बैठ के उसको बताता हूँ ये वाला सीट लॉक करो, ये करो, मतलब पूरा लॉक कराता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको चाहिए तो नंबर ये हमको हमारा शो कर रहा है, इसको नोट डाउन करके हमें व्हाट्सअप कॉल मत करिएगा बच्चे, कुछ भी कॉल मत करिएगा, बस वीडियो आप हमें, आप वीडियो कॉल भी नहीं, कुछ भी मत करिएगा, आप हमें बस मैसेज कर दीजिएगा। अगर मुझे लगेगा इंपॉर्टेंट है तो मैं आपको कॉल बैक कर लूँगा, ठीक है। आशा बच्चे वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, अपने फ्रेंड के साथ भी जरूर शेयर करिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
और आपको पता है कर भला तो हो भला, जब तक आप अपना दूसरे का भला नहीं करेंगे तब तक आपका आप अपना भी भला नहीं होगा, इसलिए शेयर जरूर करें, वीडियो लाइक करें, काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, ठीक है। धन्यवाद, वंदे मातरम, thank you for watching.